देखिए, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे मिलान चिन्ह के बारे में, ठीक है। इसको इंग्लिश में बोलते हैं Tally marks. मिलान चिन्ह क्या होता है ये समझिए। जब आप सांख्यिकी पढ़ते हैं, स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं, तो उसमें इसका एक रोल होता है, यानी कि मिलान चिन्ह आपको आना चाहिए अगर आप स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे हैं तो। इसमें उतना कुछ खास नहीं है, बस ये जो नंबर लिखा हुआ है इसको Tally marks में कैसे लिखा जाता है ये सीखना है आपको। जैसे देखिए, रोमन में एक को लिखते हैं ऐसे इस तरह से, दो को लिखना है रोमन में तो इस तरह से लिखते हैं, तीन है तो तीन को इस तरह से लिखते हैं, चार को इस तरह से लिखते हैं, पाँच को इस तरह से लिखते हैं। ये सब रोमन में लिखा हुआ है, ठीक है। उसी प्रकार ये जो एक आप देख रहे हैं इसको Tally marks में कैसे लिखेंगे, दो को कैसे लिखेंगे, तीन को कैसे लिखेंगे, यही सीखना है। तो देखिए, एक है तो एक को आप इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। एक सीधा पाई खींच दीजिए, ये हो गया एक Tally marks में, ठीक है। दो है तो दो को Tally marks में कैसे लिखते हैं, तो दो आपको इस तरह से डंडा खड़ा कर देना है, तो ये हो गया दो। देखिए तीन है तो तीन ऐसे लिखेंगे, तीन पाई आप सीधा खड़ा कर दीजिए, तो ये है तीन। चार है तो चार को लिखना है तो एक दो तीन चार, तो ये हो गया चार, ठीक है। जबकि रोमन में देखिए चार को इस तरह लिखा जाता है, Tally marks में चार को इस तरह लिखा जाता है। पाँच है तो पाँच को Tally marks में कैसे लिखते हैं, तो देखिए एक दो तीन चार और पाँच लिखना है तो ऐसे काट देंगे इस तरह से, तो ये हो गया पाँच। पाँच को आप ऐसे मत लिख दीजिएगा कि एक दो तीन चार पाँच, तो ये गलत हो जाएगा। पाँच को Tally marks में लिखना है तो चार खंभा और एक इस तरह से कट कर दीजिए ऐसे, तो ये हो जाता है पाँच, ठीक है। देखिए छः लिखना है तो छः कैसे लिखेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच और एक, छः हो गया। सात लिखना है तो पाँच लिखेंगे पहले, पाँच हो गया और फिर दो लिखेंगे तो ये हो जाएगा सात। आठ को Tally marks में लिखना है तो देखिए एक दो तीन चार पाँच और एक दो तीन, ये हो गया आपका आठ। नौ लिखना है तो देखिए पाँच, उसके बाद एक दो तीन चार, तो पाँच चार नौ हो गया। दस लिखना है तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच और पाँच दस हो गया। बहुत आसान है, सिर्फ आपको समझना है कि पाँच कैसे लिखा जाता है, चार कैसे लिखा जाता है, तीन कैसे लिखा जाता है, दो कैसे लिखा जाता है, एक कैसे लिखा जाता है, ठीक है। अगर दस तक आप सीख गए तो फिर पंद्रह बीस पच्चीस आप आसानी से लिख सकते हैं। देखिए पंद्रह लिखना है तो पंद्रह कैसे लिखेंगे Tally marks में, तो एक दो तीन चार पाँच हो गया। फिर देखिए एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच पाँच दस, और फिर एक दो तीन चार, और फिर ऐसे कर देंगे तो पाँच दस पंद्रह हो गया।
बारह लिखना है तो बारह कैसे लिखेंगे, तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच और फिर दो, तो पाँच पाँच दस और दो बारह। नौ लिखना है Tally marks में, तो देखिए नौ तो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं, ठीक है, तो इसको मत लिखिए क्योंकि यहाँ पे हम लिख चुके हैं। सात, देखिए सात को भी लिख चुके हैं तो सात को भी हटा देते हैं। बाईस कैसे लिखेंगे, तो देखिए पाँच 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 पंद्रह हो गया, बीस हो गया और दो बाईस। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप सीख चुके होंगे कि Tally marks kaise लिखा जाता है। Tally marks में बीस कहेगा लिखने के लिए, पंद्रह कहेगा लिखने के लिए, बारह कहेगा लिखने के लिए, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मिलान चिन्ह एक बहुत ही छोटा टॉपिक है और इसको पढ़ना भी ज़रूरी है अगर आप स्टैटिस्टिक्स पढ़ रहे हैं तो, इसके बिना काम नहीं चलेगा, ठीक है। काम चलेगा लेकिन दस परसेंट इसका भी रोल रहता है स्टैटिस्टिक्स में, तो ये जानना आपको बहुत ज़रूरी है। <clears throat> तो ठीक है, इसको देखिए और समझिए और लिखने का प्रयास करिए खुद से, ठीक है, तो ज़्यादा याद होगा।